Javed Akhtar को इंडस्ट्री ने इतना बड़ा राइटर इसलिए बनाया क्योंकि जो वो शब्द लिखते थे वो डायरेक्ट दिल पर असर करते थे और सोचने पर मजबूर कर देते थे। लेकिन वही Javed Akhtar एक दिन किसी एजेंडा के लिए ऐसे शब्द बोलेंगे, ये किसी ने नहीं सोचा था। जिस Javed Akhtar को उनके शब्दों ने, उनकी लिखी हुई चीज़ों ने अवार्ड्स दिलवाए, उसी Javed Akhtar को आज उनके बोले हुए शब्द जेल पहुंचाने की कगार पर ले आए हैं। मामला ही कुछ ऐसा है। ऐसा ही मामला स्वरा भास्कर का भी हुआ था। Javed Akhtar ने दो तीन हिंदू संगठन है जिसमें आरएसएस भी शामिल है, इनको तालिबानियों से कंपेयर किया है और कहा है कि फर्क इतना है कि उन लोगों के पास पावर है, इन लोगों के पास पावर नहीं है, वरना ये भी उसी तरह के टेररिस्ट है। सबसे बड़ी बात कि Javed Akhtar इंडिया में बैठकर ही इंडिया के बड़े-बड़े संगठनों के बारे में इस तरह की बातें कर रहे हैं और उसके बावजूद भी वो सेफ है। Javed Akhtar ने ये शब्द कह दिए, इसके बाद कंट्रोवर्सी बहुत खड़ी हुई। अगर यही बात Javed Akhtar किसी और देश में वहां के मेजॉरिटी रिलीजन के लिए कहते तो शायद अभी तक तो बहुत कुछ हो गया होता। लेकिन यहाँ इंडिया है, फ्रीडम ऑफ स्पीच है, डेमोक्रेटिक कंट्री है। कई बार फ्रीडम ऑफ स्पीच के नाम पर लोग अपने एजेंडा के तहत बहुत कुछ बोल जाते हैं और शायद यही कुछ Javed Akhtar ने किया है। उनके इन शब्दों से हिंदू संगठन और इन संगठनों से जुड़े हिंदुओं की भावनाओं को ठेस पहुंची है। यही कारण है कि अब पॉलिटिशियन राम कदम ने धमकी दे दी है कि या तो Javed Akhtar हाथ जोड़कर माफी मांगे, नहीं तो उनके ऊपर केस किया जाएगा। इतना ही नहीं, मुंबई में Javed Akhtar के घर के बाहर नारेबाजी भी की गई। आज महाराष्ट्र के CM Uddhav Thackeray ने भी इस मुद्दे पर खुलकर बात की और Javed Akhtar को क्रिटिसाइज किया। उन्होंने कहा कि आरएसएस की तालिबानियों से तुलना करना बेहद गलत है। और तो और ये भी कहा कि भारत जहां बहुसंख्य हिंदू है, उन्हें हर समय इस तरह के थॉट से दबाया जाता है। तो कहीं ना कहीं Javed Akhtar के इन शब्दों की अब कड़ी निंदा हो रही है। जिन शब्दों पर एक टाइम पर तालियां और सीटियां बजती थी, उनके डायलॉग्स के एग्जाम्पल दिए जाते थे, आज उन डायलॉग्स के खिलाफ नारेबाजी हो रही है। कहीं तो सोच में बदलाव आया है इतने सालों में।